हाय फ्रेंड्स, Madhu's kitchen में आप सबका स्वागत है। गर्मियों के दिन शुरू होने वाले हैं तो ठंडा खाने की इच्छा होती है। तो आज मैं आप लोगों को दो रंग की कैंडी सिखाने वाली हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आइए देखते हैं किस तरह से बनाई मैंने कैंडी। ये मेरे पास दो संतरे हैं, एक मौसम्बी है, चीनी है पिसी हुई। सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे। इसके अंदर मैं मौसम्बी का जूस डालने वाली हूँ। तो ये देखिए मैंने मौसम्बी को कट कर लिया है। मैं हैंड मिक्सर से उसको जूस को निकाल रही हूँ। ये देखिए कचरा जो है हमारा ऊपर रह गया, बीज वगैरह। मौसम्बी का जूस जो है हमारा तैयार हो चुका है। हमें खट्टी मीठी कैंडी बनानी है, इसलिए मैं इसमें आधी चम्मच चीनी डाल रही हूँ पीसी हुई। मिक्स करेंगे, कैंडी के सांचे में डाल देंगे और ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। इसके बाद मैं संतरा कट कर रही हूँ, इसका भी हम जूस निकालेंगे। ये कैंडी खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, खट्टी मीठी, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। इसको अच्छे से प्रेस करेंगे चक्कू से या चम्मच से, ताकि जो भी बचा हुआ जूस है वो हमारा अंदर चल जाए और ऊपर बीज और कचरा रह जाए। ये देखिए हमारा संतरे का रस भी तैयार हो चुका है। इसे भी एक बॉल में डालेंगे। मैंने दो संतरे लिए थे तो मैं एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ पिसी हुई, क्योंकि खट्टी मीठी कैंडी है तो टेस्ट अच्छा आना चाहिए। ये मैं वापस से सांचे में डाल दूँगी। दो संतरे में मेरे मेरी दो से ढाई कैंडी बनी है। इनको भी ढक्कन लगा देंगे ऊपर से। फ्रीजर में रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। अब देखते हैं कि मेरी जो कैंडी है वो तैयार हो चुकी है कि नहीं। मैंने चार पाँच घंटे उसको फ्रीज़र में रखा था। डिपेंड करता है आपका फ्रीज़र का टेम्परेचर क्या है। ये देखिए मेरी कैंडी जो है वो तैयार हो चुकी है। आप इसको रूम टेम्परेचर में दस मिनट के लिए रख देना फ्रीज़र से निकालने के बाद, तो आराम से ये कैंडी निकल जाती है। मेरी दो तरह की कैंडी तैयार हो चुकी है, एक संतरे की, एक मौसम्बी की। आप लोग भी इस तरह से बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएंगी, बड़ों को भी बहुत पसंद आएंगी। खाइए, इंजॉय कीजिए। Thank you.